दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम ऐसी तीन विशेष और बहुत ही गजब की चीज़ें लेकर आए हैं। यदि आप इन तीनों का इस्तेमाल अपने जीवन में करते रहें तो कभी भी जीवन में हार्ट अटैक नहीं होगा, यानी दिल का फेलियर बिल्कुल कभी नहीं होगा। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपको कभी भी हार्ट अटैक ना आए और कभी भी ब्लड प्रेशर बढ़ने की दिक्कत ना आए तो नियमित रूप से इन तीनों चीज़ों का सेवन करते रहें। आपका तमाम ज़िंदगी में कभी भी दिल का कोई रोग नहीं होगा, हाई ब्लड प्रेशर की कोई शिकायत नहीं होगी। दोस्तों, ऐसी ही तीन चीज़ें हैं जिनका आप यदि सेवन करते रहें तो इस आप खतरनाक बीमारी से हमेशा के लिए बचे रह सकते हैं तमाम ज़िंदगी। दोस्तों, उसमें एक तो सबसे पहले आता है आंवला। दोस्तों, ये आंवले का चूर्ण है। आंवला एक बहुत ही गजब की औषधि है और इसको इस्तेमाल करते रहने से दिल की गति कभी भी नहीं रुकेगी और उसकी संभावना दूर दूर तक भी नहीं रहती है। इसलिए आप आंवले का सेवन किसी भी रूप में करें, चाहे तो आंवले का चूर्ण लें या तो आंवले की कैंडी, आंवला, आंवले का मुरब्बा, आंवले की चटनी या किसी भी रूप में आंवला लें, लेकिन आप थोड़ा सा हर रोज आंवले का सेवन जरूर करें। दोस्तों, इसके सेवन से जो इंसान इसका सेवन करता रहेगा तमाम जिंदगी उसको दिल की कोई बीमारी नहीं होगी। हार्ट अटैक का या दिल की कोई किसी भी तरह की प्रॉब्लम उसको जीवन में कभी नहीं होगी। दूसरा दूसरा आइटम है मौसमी। दोस्तों, मौसमी ना मिले तो कम से कम नींबू। दोस्तों, मौसमी के हर रोज इस्तेमाल करने से या नींबू के नियमित सेवन से कभी भी जीवन में हार्ट अटैक की प्रॉब्लम नहीं होगी, दिल के फेलियर की कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती और कोलेस्ट्रॉल शरीर में बिल्कुल भी डिपॉजिट नहीं होगा, क्योंकि इसके सेवन करने से हमारे रक्त वाहिनियों में जो कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है वो कभी नहीं होगा और हाई ब्लड प्रेशर नहीं होगा। दिल की बीमारियों की संभावनाएं दूर दूर तक खत्म हो जाएंगी इसके यदि सेवन करने से, यदि आप इसका सेवन कर, करते रहते हैं रेगुलर तौर पर। और तीसरा आइटम है दोस्तों लहसुन।
लहसुन भी एक बहुत गजब की दवा है, जो हमारे सब्जी का टेस्ट यानी उनका जायका बढ़ाने में काम आता है। हर किसी के घर में, किचन में ये मौजूद होता है। दिल का दौरा पड़ते ही या दिल का दौरा पड़ने की नौबत ही ना आए, यदि आप इसका लहसुन का इस्तेमाल हमेशा किसी भी तौर पर करते रहें। सबसे बेहतर तो ये है कि आप हर रोज दो कली कम से कम इस लहसुन की दो कली सुबह कच्ची चबाएं और उसके ऊपर गुनगुना पानी या गुन का दूध पी लें, या दो कलियों को थोड़ा सा कुचल कर मोटा मोटा दरदरा कूट कर थोड़े से दूध में 100-200 ग्राम या 250 ग्राम दूध में उसको उबाल कर हर रोज सेवन करें और उसमें दूध में थोड़ी सी मिश्री मिला लें। इस तरह से भी यदि आप सेवन करते रहें तो तमाम जिंदगी में आपको दिल की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, दिल से संबंधित कोई समस्या आपको नहीं होगी। ना ही तो आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, ना ही आपका हाई ब्लड प्रेशर होगा और दिल की तमाम मुश्किलों से, बीमारियों से आप हमेशा अपने आप को बचा सकते हैं। दोस्तों, इसका सेवन आप सब्जी बनाने में करें और यदि कच्चा इसको लहसुन को खा सकें, एक से दो कली सुबह खाली पेट और ऊपर से गुनगुना दूध पी लें या पानी पी लें या फिर दूध में उबाल कर इसको पिएं, तो दोस्तों आपको तमाम जिंदगी में कभी भी दिल की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसके साथ साथ जो नंगे पैर घूमते हैं हरी घास के ऊपर सुबह, उनको भी दिल की शिकायत कभी नहीं होती है। लेकिन आप ये तीनों में से इनका सेवन आप रेगुलर तौर पर करते रहें, कभी कोई आइटम कभी किसी दिन छूट जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप इसको इन तीनों चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। यदि आपको दिल की बीमारियों से बचना है, कोलेस्ट्रॉल से बचना है और हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम से बचना है, तो दोस्तों आप अपनी ज़िंदगी में इनको नियमित रूप से शामिल कर लें और इनको इस्तेमाल करते रहें, तो आप इस जानलेवा बीमारी से बच सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हमारे देश में लाखों लोग इस बीमारी की वजह से अपना जीवन खो बैठते हैं और करोड़ों लोग इस बीमारी से सफ़र कर रहे हैं, करोड़ों लोग इस बीमारी से पीड़ित हैं। बहुत महंगा इलाज है, ऑपरेशन कराने जाएं, बाईपास सर्जरी कराने जाएं, एंजियोप्लास्टी कराने जाएं तो बहुत पैसा खर्च होता है। और ये बहुत ही मामूली सी चीज़ देखने वाली इतने बड़े बड़े काम कर देती हैं घरेलू नुस्खे कि आप इसके बारे में सोच भी नहीं पाएंगे। दोस्तों, जैसे ही हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत होने लगे तो आपको समझ जाना चाहिए कि दिल की कोई बहुत बड़ी बीमारी होने वाली है। इसलिए उसी वक्त ये चीज़ें शुरू कर दें, या ना भी हो कोई प्रॉब्लम ऐसी दिल की या कोलेस्ट्रॉल की या किसी भी चीज़ की, हाई ब्लड प्रेशर की भी ना हो, उसके बावजूद भी यदि आप इसको इस्तेमाल करते रहें दोस्तों, तो तमाम जिंदगी आजीवन आप सुरक्षित रहेंगे, हेल्दी रहेंगे और दिल की बीमारी से आपको कभी भी नुकसान नहीं होगा, आपकी दिल की बीमारी आपको होगी ही नहीं।
तो दोस्तों, आज के लिए सिर्फ यही है। हमारी ये वीडियो और ये नुस्खे आपको अच्छे लगे हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।